स्टूडेंट्स, मैं विजय सिंह आज आप लोगों के लिए फिर एक नया टॉपिक लेकर आपके सामने आज हाजिर हुआ हूँ। स्टूडेंट्स, आज मैं आप लोगों को Hot air oven के बारे में बताने जा रहा हूँ। Hot air oven एक इंस्ट्रूमेंट है जो कि हमारे लैब में यूज़ किया जाता है और Hot air oven को हम लैब में यूज़ करते हैं। तो स्टूडेंट्स, अब हम इस टॉपिक के बारे में एक्सप्लेन में जानेंगे और ये एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। और अगर मैं एग्ज़ाम की बात करूँ तो एग्ज़ाम में ये ज़्यादातर क्वेश्चन पूछा जाता है और प्रैक्टिकल या वाइवा में इसके बारे में क्वेश्चंस बनते हैं। तो स्टूडेंट्स, चलिए अब हम Hot air oven के बारे में जानते हैं। तो देखिए, ये आपके सामने जो डायग्राम है, ये जो पिक आई है ये Hot air oven की है। और ये Hot air oven क्या होता है और इसका फंक्शन क्या है, काम क्या है, इसके बारे में हम जानेंगे। तो सबसे पहले आप लोग इसकी डायग्राम देख लीजिए। आप लोगों को सबसे पहले मैं बता दूं कि ये आपके सामने डोर लगा हुआ है, जिसमें ये डोर पे आप देख सकते हैं हैंडल लगा हुआ है और इसके साइड में आप देखेंगे ब्लू कलर का एक चौरस बॉक्स बना हुआ है, उसे हम एग्जॉस्ट फैन कहते हैं। हम आगे मैं इसको एक्सप्लेन एक्सप्लेन में बताऊंगा। और आपके सामने ये एक रेड और ग्रीन बटन लगे हुए हैं, सॉरी बटन नहीं है, ये लाइट्स होती हैं। और आपके ये दोनों तरफ, एक तरफ लाइट एक तरफ आपकी स्विच होती है ऑन ऑफ के लिए और एक तरफ आपका रेगुलेटर होता है जो कि टेम्परेचर मेंटेन करता है, या हम टेम्परेचर के मुताबिक इसे सेट करते हैं। और नीचे आपको येलो कलर का दिखाई दे रहा होगा, ये आपका थर्मामीटर होता है। यहाँ पे टेम्परेचर दिखाई देता है कि ये आपका टेम्परेचर है। तो चलिए स्टूडेंट्स, ये तो थी डायग्राम। अब हम बात करते हैं Hot air oven की। सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन देखते हैं। It is an instrument in which we used for sterilization of all glassware. अब स्टूडेंट्स, हमने ग्लासवेयर के बारे में पढ़ा। आ, उम्मीद है आप लोग वो वीडियो सैटरडे की वीडियो देख चुके होंगे। तो सैटरडे की वीडियो में हमने देखा था कुछ ग्लासवेयर्स, यानी कि कांच के जो सामान होते हैं, और लैब में कांच के सामान को ही ग्लासवेयर कहा जाता है। तो स्टूडेंट्स, उन्हीं ग्लासवेयर को इस Hot air oven इंस्ट्रूमेंट में उन ग्लासवेयर्स को रखा जाता है और उसे स्टरलाइज किया जाता है। स्टूडेंट्स, बताना चाहूँगा कि it is an instrument, ये एक इंस्ट्रूमेंट होता है इन विच we, जिसमें हम वो यूज्ड फॉर स्टरलाइजेशन, जिसे हम यूज़ करते हैं किसके लिए, स्टरलाइजेशन के लिए। अब स्टरलाइजेशन स्टूडेंट्स क्या होता है, तो इसके लिए मैं सेपरेट वीडियो बन, बना दूंगा और वहाँ से आप लोग समझ लीजिएगा, समझिएगा। तो फ़िलहाल मैं ये बताना चाहूँगा Sterilization, it is the process of prevent to the bacteria, virus etcetera. Sterilization एक टेक्निक होती है, प्रोसेस होता है जिससे हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म को रोकते हैं। और इस Hot air oven में यही चीज़ ग्लासवेयर को माइक्रो ऑर्गेनिज्म से बचाने के लिए Hot air oven को यूज़ किया जाता है। प्रिंसिपल, प्रिंसिपल की बात की जाए तो it is work on the principle of dry hot at more than 100 degree centigrade. इसका सिद्धांत जो काम करता है वो ड्राई हॉट पे काम करता है और 100 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा टेम्परेचर पे ये काम करता है। और it kill the bacteria by protein coagulation, और इसमें जो बैक्टीरिया ख़त्म किया जाता है वो प्रोटीन कोगुलेशन के ज़रिए ख़त्म होता है बैक्टीरिया। तो अभी तक हमने Hot air oven के डेफिनेशन को जाना, सिद्धांत को जाना। अब हम उसके पार्ट्स के बारे में पढ़ेंगे। तो स्टूडेंट्स, उम्मीद है अभी तक आपको ये समझ में आया होगा और मैंने ये इजी वर्डिंग में बताने की कोशिश की है। स्टूडेंट्स, आगे चलते हैं स्टेनलेस स्टील बॉडी पे, इसके पार्ट्स पे। तो इसके जो पार्ट्स होते हैं, यानी कि ये जो बॉडी बनी होती है इसकी, ये स्टेनलेस स्टील से बनी होती है। Stainless steel with fan fitted with it, इसमें जो है फैन फिटेड होता है स्टेनलेस स्टील बॉडी में। और नेक्स्ट है डबल डोर, इसमें डोर होता है, जो मैंने आपको हैंडल दिखाया था वो डोर था, और वो डबल होता है। एक तो स्टेनलेस स्टील होता है, उसके बाद सेकंड जो होता है उसमें मिरर सेट होता है। अब नेक्स्ट मैं बात करूं, the temperature for sterilization is 100 degree centigrade required for 60 minutes. इसमें टेम्परेचर जो होता है स्टरलाइज-, स्टरलाइजेशन करने के लिए वो 100 डिग्री सेंटीग्रेड रिक्वायर्ड होता है, इतना टेम्परेचर चाहिए होता है। और लगभग टाइम की अगर मैं बात करूं तो 60 मिनट तक इसमें चाहिए होता है 100 डिग्री सेंटीग्रेड। तब ये ग्लासवेयर पे, अ, ग्लासवेयर पे जो भी कंटामिनेटेड आपके, अ, या कहिए वायरस बैक्टीरिया लगे होंगे उसे ख़त्म करता है या रोकता है। It is used for sterilization. अब इसे इसमें स्टरलाइजेशन किया जाता है। किन चीज़ों को स्टरलाइज किया जाता है? Glasswares, scalps, needles and greasing powder like substance. इस तरह के पाउडर, ग्रीसिंग पाउडर की तरह सब्सटेंस हों या आपके स्कैल्प्स हों या नीडल्स हों या कुछ और ग्लासवेयर्स हों। तो ये देखिए, फिर आपके सामने ये आपका Hot air oven की एक डायग्राम पिक आ चुकी है, वो आप लोग देख सकते हैं। ये सामने देखिए हैंडल है, ये डोर है, और उसके बाद मैं बात करूं, ऊपर आपको दो रेड और ग्रीन कलर की, अ, एक बटन की तरह दिखाई देते होंगे, लेकिन ये लाइट्स होती हैं, लाइट अप हो, ऑन होती है चलाते टाइम। अब ये देखिए आपके सामने Hot air oven खुला हुआ है। इसके अंदर जो है रैक्स बने होते हैं, आप देख सकते हैं ये रैक्स, इन रैक्स पे स्लाइड्स रखी जाती हैं, स्कैल्प्स रखे जाते हैं या नीडल्स रखे जाते हैं या जो भी चीज़ें स्टरलाइज करना हो उन्हें रखा जाता है। तो इस तरह से ये आपका Hot air oven था, जो कि ये टॉपिक कंप्लीट हो गया। अब स्टूडेंट्स आप इसे नोट कर लीजिए, नोट कर सकते हैं, और उम्मीद है कि आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा और ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अपने भाइयों, बहनों या जो लोग इंटरेस्टेड हों, ये चीज़ें जानना चाहते हों, उन्हें शेयर भी कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।